प्रेमी आशिक आवारा पागल मजनू दीवाना।
एक ऐसा अभिनेता जिसने अपनी पहली ही फिल्म से Bollywood में धूम मचा दी और उन्हें एक एक्शन हीरो का खिताब मिल गया। साधारण सा दिखने वाला दुबला पतला सांवले रंग का लड़का जिसने Bollywood में अनोखे कीर्तिमान स्थापित किए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी और आप देख रहे हैं Filmy Mart. तीन फिल्म फेयर अवार्ड, चार नेशनल अवार्ड और पद्मश्री विजेता Ajay Devgan अपने अनोखे एक्शन और डायलॉग्स के लिए हर भारतीय के दिल में बसते हैं। कभी कॉमेडी से सबको हंसाया तो कभी अपने बेबाक डायलॉग्स के दम पर दर्शकों को आकर्षित किया।
भीख में मिले देश और दान में मिले हथियारों के दम पर इतना भौंकना ठीक नहीं। कायरों की तरह मंदिरों और मस्जिदों में घुसकर औरतों और बच्चों को मारते हो। अब तक जिंदा हो क्योंकि हमारी सरकार ने हमें रोक रखा है। जिस दिन जंग का ऐलान हो गया अंदर घुसकर मारेंगे।
अजय ने अपने फिल्मी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म फूल और कांटे से की और फिल्म बॉक्स ऑफिस पे सुपरहिट साबित हुई। फिल्म में Ajay Devgan की एंट्री दो मोटरसाइकिल पे हुई और इसी जोखिम भरे सीन के कारण उन्हें एक्शन हीरो का खिताब मिला। अपनी दमदार एक्टिंग के कारण उन्हें फिल्म फेयर बेस्ट मेल का अवार्ड भी दिया गया। इस फिल्म के बाद फिल्म निर्माताओं ने अजय के सामने फिल्मों की झड़ी लगा दी। अजय की अगली फिल्म थी उन्नीस सौ बानवे में आई जिगर। ये फिल्म मार्शल आर्ट पर आधारित थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पे सुपरहिट रही। इसके बाद अजय ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और सुपरहिट फिल्मों की झड़ी लगा के रख दी। अजय की अगली फिल्म साल उन्नीस सौ तिरानवे में संग्राम रिलीज हुई। उन्नीस सौ चौरानवे में विजयपथ, दिलवाले और सुहाग, उन्नीस सौ पचानवे में नाजायज और हकीकत, उन्नीस सौ छियानवे में आई जंग, जान और दिल जले, उन्नीस सौ सत्तानवे में आई इश्क जैसी फिल्में ब्लॉकबस्टर साबित रही।
के ढेर में शोलों को हाथ लगाने की कोशिश मत कर, जल जाएगी।
उन्नीस सौ अट्ठानवे में अजय की फिल्म मेजर साहब प्यार तो होना ही था और जख्म रिलीज हुई। फिल्म जख्म के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला। उन्नीस सौ निन्यानवे में अजय की फिल्मों में हम दिल दे चुके सनम, हिंदुस्तान की कसम, कच्चे धागे, होगी प्यार की जीत, दिल क्या करे, गैर और तक्षक शामिल हैं। ये सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पे हिट साबित रही, पर हम दिल दे चुके सनम में अजय के किरदार को लोगों ने सबसे ज़्यादा पसंद किया। इसी साल अजय ने अभिनेत्री काजोल से शादी भी की और दोनों से दो बच्चे भी हुए, बेटी नयासा और बेटा युग। अजय और काजोल ने कई फिल्मों में साथ में काम भी किया है, जिसमें प्यार तो होना ही था, इश्क और दिल क्या करे जैसी फिल्में शामिल हैं। दो हज़ार तीन में आई फिल्म jangajal के लिए अजय को फिल्म फेयर अवार्ड के साथ बेस्ट फिल्म का नेशनल अवार्ड भी मिला। दो हज़ार चार में खाकी और रेनकोट हिट रही तो दो हज़ार पाँच में इंसान, ब्लैकमेल, मैं ऐसा ही हूँ, टैंगो चार्ली, शिखर कुछ खास नहीं कर सकी। दो हज़ार छह में ओंकारा और गोलमाल, दो हज़ार सात में कैश और आग, दो हज़ार आठ में हल्ला बोल, संडे, गोलमाल रिटर्न्स में अजय ने अभिनय किया।
लग रहे हो पा, एकदम आउट ऑफ दिस वर्ल्ड। ऐसे लग रहे हो जैसे रफीक।
साल 2009 में अजय ने फिल्म यू मी और हम से अपने डायरेक्शन और प्रोडक्शन की शुरुआत की। फिल्म में उनकी पत्नी काजोल ने भी अभिनय किया था। अपनी सफलता का परचम लहराते हुए अजय ने 2010 से 2022 तक 40 फिल्मों में काम किया, जिसमें से ज़्यादातर सुपरहिट साबित रही। अजय देवगन की अपकमिंग फिल्मों की बात करें तो मैदान, जो कि अजय देवगन की पहली पैन इंडिया फिल्म होने वाली है, और दूसरी फिल्म है औरों में कहाँ दम था, जो इसी साल रिलीज होंगी। तो दोस्तों, अभी के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।